परिवार की ऐसी इस्थिती जहां पर तीन बक्त का खाना ही बरी मुस्किन से हो पाता था समय ऐसा लगता था कि किसी तरीके से 11-12 करने के बाद मैं कहीं कमाने चला जाओंगा ताकि मेरी घर की इस्थिती अच्छी हो जाए मेरी मम्मी अस्थमा की पेसेंट है वह अस्थमा से हाफ रही थी और साथ में सिलाई भी कर रही थी तो मुझे वह सिच्वेशन देखके बहुत ही ज्यादा खराब लगा मेरे एक दोस्त का कॉल आया और उसने बताया कि कि एसे सी सीजील 14 का रिजल्ट डिकलियर हो गया है जैसी उन्होंने कॉल रखा मैंने बताया अपने घरवालों को मेरा सेलेक्शन हो गया है मम्मी के आखों में आसू आ गय थे मम्मी बचपन की कहानी सुनाना इस्टार्ट कर देती कि तुम जब छोटे थे तो कैसे जाया कर लोग पढ़े लिखे हैं नहीं उतना ज्यादा गाइडेंस है साथ ही में परिबार की ऐसी इस्थिती जहां पे तीन वक्त का खाना ही बरी मुस्किल से हो पाता था पुरवजों का बनाया हुआ घर तो था हमारे पास पर उस घर का रिपियरिंग कराना यह सब काफी मुस्कि करता हूं और आज मैं जो स्टॉक के माध्यम से अपनी कहानी आप लोगों से सियर करना चाहता हूं अब मैं आपको अपने बच्पन में लेके चलता हूं मेरे पापा एक छोटी से किसान थे तो पापा छोटी से खेत के टुकरे पे खेती बारी किया करते थे वहीं मम्मी मेर कि तीन वक्त का खाना भी मृश्किल से चलपा रहा था हमारा घर तो प्रुपजरों का दिया हुआ था हमारे पास परर उसम s पास पापाक से कराना और साथ में मुझे भी जारा गर्मी बरसात किसी दिन मावसा में पापा के साथ हमेशाओ घेत्मिंटम sono होना रहना परता था तो बिहार से होंगे उस चीज़ को रिलेट कर पाएंगे वहां पर खेती के इस तरीके से होती है तो हम जारा में गर्मी में हर मौसम में खेतों में रहा करते थे हमारा बचपन कब निकल गया पता नहीं लगा जब मैं क्लास 3 तक अपने गाउं में पापा परिबार के बच्चे पढ़ाई करने के बाद गुजरात दिल्ली मुंबाई कहीं जाले जाते हैं कमाने के लिए उसी तरीके से मेरे माइन में भी ऐसा ही चल रहा था उस टाइम में तेंथ क्लास में मेरे इतनी अच्छे मार्क्स थे कि लोगों ने मुझे सजेस्ट किया कि मुझे एक समय ऐसा भी लगा कि सायद मुझे तेंथ के बाद पढ़ाई छोड़ देनी पड़ेगी एक दिन मैं अपने घर गया पापा से पैसे मांगे और पापा ने कहा कि उनके पास पैसे हैं नहीं देने को तो एक्ट्वाली उनकी भी कोई गल्ती थी नहीं और खुद प क्लास 12 किया सब्सक्राइब करने के बाद मुझे नहीं आ रहा था तो एक दिन मुझे किसी दोस्त ने बताया कि निटबर कंपनी कर लो मैंने निटबर कंपनी के बारे में जानते होंगे उनको एडिया होगा कि वहां पे लोगों को जोड़ना होता है और आप जितने लोगो के सामने पुरा अंधकार सचा गया था मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि आगे जीवन में करना क्या है तो एक दिन मैं अपने दोस्त विकास से मिला और उससे अपने कहानी बताई तो और बताया कि तुम मुझे कुछ पढ़ाना इस्टार्ट करूं तो बिकास ने मुझे दो इस्ट्वेंट दिये और मैं वहां से टूसन पढ़ाना इस्टार्ट किया एक दिन मैं अपने ही परोज के लगे अधीर से मिला अधीर ने बताया कि वह कंप्रिशन की तैयारी कर रहा है तो मैंने उनसे बताया कि मेरे कम्प्रिशन के टीचर को पैसे दे पाऊं और नहीं मेरे पास बुक्स के पैसे थे उस तो अधीर ने बताया कि करके कोचिंग है जहां परभात सर मुफ्ष में भी पढ़ाते हैं गरीब बच्चों को मैं परभात सर से मिला और परभात सर को अपनी कहानी बताई कि सर मेरा मैथमेटिक्स बहुत बढ़िया है अगर आप मुझे गाइड करेंगे तो मैं एक दिन सरकारी जॉब ले लूँगा तो सर ने बोला कि से ठीक है देखते हैं तुम क्या करते हो परभात सर के यहां जाते समय ही वहां लोगों ने मुझे देखा कि मेरा मैथमेटिक्स बहुत बढ़िया है तो अलमुस्ट छे महीने क्लास करने के बाद वहीं के बच्चों को मैं ले करके और एक अपना कमप्टि जिसमें मैं अपने इंग्लिस की बज़ा से फेल कर गया फिर उसके बाद एक चेसल का एकजाम हुआ उसके बाद डी आडी ओ का एकजाम हुआ मैं लगातार दो तीन फेलियोर देख लिया था अपनी लाइफ में स्टार्टिंग इनिस्टेज में उसके बाद मैं एक दिन खेतों में थे मैं ममी से बोला कि तुम मुझे आप एक साल और दो मैं एक साल के अंदर कहीं ने कहीं जोब लेकर करके दिखा दूँगा क्यूंकि आप मेरी तयारी इतना अच्छी हो गई है कि क्लास के जो मेरे साथ में पर परने वाले सवाथ पार्टी है और कहते हैं कि इंग्लिस में स्कॉर नहीं कर पाया फिर भीट मेरा स्कॉर ऑच्चा था यहां थीन से सेड़नला उश्टक तर इंग्लीज से वांग्राइब 15 में इंग्लीजिश में प्रक्रम के व का उस दिन मैं अपने घर पे ही था और रात का समय था मैं सोने जा रहा था तब भी मेरे एक दोस्त का कॉल आया और उसने बताया कि कि एससी सीजीयल 14 का रिजल्ट निकलीयर हो गया है जिसमें तुम्हारा सेलेक्षन टैक्स एशिटेंट के पोस्ट पे हुआ है उस टाइम मुझे पता भी नहीं था कि टैक्स एशिटेंट होता गया है क्योंकि उस टाइम इतना जादा मीडिया था नहीं हमारे पास में सोसल मी और उसके बाद मैं साल 2014 में कुलकता कस्टम्स में एजा पीए ज्वाइन किया चौदा से जब मैं कुलकता कस्टम्स ज्वाइन किया फिर उस टाइम मेरे ममी पापा दोनों बीमार रहने लगे तो अब दोनों जगह मैनेज कर पाना मिरे लिए काफी मुश्किल हो रहा था कि फर पे आ करके पापा ममी को देखो तो मैंने उनसे कहा कि आप लोग भी मेरे साथ कुलकता चलिए अब रहने के लिए और लोग भी कर गए पर मैं उस जॉब से भी काफी ज्यादा सटिस्फाइट था नहीं क्योंकि वहां जब मैं देखता था वहां इंस्पेक्टर को तो सब्सक्राया की चलिए लाखेज़ की आप मुझे थोरा सा समय दिजिये फिर सीजील्स विए हमारा में भी ऺडिम्री उट्व में अच्छा गया में इंगलिस इसमेंटा कम रहए गया फिर से कुछ नहीं हो पाया सीजल से बाद में अप साएट नहीं हो पाइगा हम मैं और दो-चार लोग और थें, सब मिल करके तयारी ये स्टार्ट करी हमने, तो जैसा कि हिंदी मेडियम से पर्फने बाले शात्रों को हमेशा से इंगलिस में परसानी आती है, और ऐसे ही परसानी मेरे लाइफ में भी थी, मैं भी इंगलिस से काफी डर गया था, क्योंकि हर इंगलिस में मार्क्ष कम रह जा रहे थे, तो एक दिन आसीश ने मुझे बताया कि आप किस तरेके से तैयारी करिए, आसीश, विकास, इन लोगों के साथ मैं मिल करके तैयारी फिर से स्टार्ट किया, फिर से इंगलिस पे ही लगातार में काम करता रहा, इसी बीच में घर क की परसानिया तो चली रही थी शाथ में पापा विमार मंपी विमार और साथ में तैयारी भी कर रहा था आप सबीको पता होगा कि जॉआब के साथ पढ़ाई करना कितना मुश्किल होता है तो मैं एक प्लानिंग किया था कि दिन में ऑफिस में थोड़ा बहुत तो अगर टाइम मिले तो मैं पढ़ लूँ और रात का जो समय है उसको मैं अच्छे से देखा करता था साथ ही में इंग्लिस के लिए मैं केडी कैंपस का बुक और साथ में इंबी से मैं इंग्लिस पढ़ा करता था से जाकर के मेरा काफी अच्छा स्कोर आया प्री में इंग्लिस का स्कोर 45 था आउट और ऑफर ओल स्कोर 195 आया था मेरा नॉर्मलाइज स्कोर सेप्टेमबर के आज पास में सीजे लटारा का मेंस हुआ मेंस से पहले वाली रात को जैसे कि आपको पता हुआ कि नर्वसनेस ब गया था मैस का पड़érique करने के बाद मैं जब बाहर निकला तो मुझे से पीबर हो गया था उसके बाद फिर उंग्लिस का जब हुआ मेरा इंग्लिस का ने कि इतना बढ़िया गया इस वार कि बता तो अब एक अंदर से आ गया था कि नहीं इस बार तो हो जाएगा मेरा सेलेक्शन उसके बाद मेंस के बाद दिसंबर के आसपास में और आपको पता हुआ कि उस टाइम कोवीड आ गया था कोवीड के चक्कर में बहुत जारा डिले भी हुआ रियल्ट में और फाइनली मेरा 401 रैंक आया तो हमारा डॉक्मेंट वेरिफिकेशन और फीजकल जो हुआ था वो हुआ था जेल नहरु था क्योंकि एक ड्रीम पोस्ट पे जब आप पहुंच जाते हैं तो काफी अच्छा लगता है आपको तो उसके बाद हमारा डॉक्मेंट फेरिफिकेशन हुआ साइक्लिंग जो भी वाकिंग वार हो गया उसके बाद राम अनोहर लोहिया में हमारा मेडिकल हुआ और उसके जदर ज्वाइनिंग के बाद हमें टरेनिंग पर नासेन फरीदाबाद भेजा गया तो उस दिन का इनवायर्वारेमेंट काफी अलग लग लग रहा था उस दिन लग रहा था मम्मी बच्पन की कहानी सुनानाय स्टार्ट कर देती थी कि तुम जब छोटे थे तो कैसे जाया करते थे खेत पे पापा के लिए खाना ले करके कैसे तुम जाया करते थे मसीन ले करके पानी पटाने के लिए और कैसे कैसे तुम बड़े हो गए और आज इंस्पेक्टर बन ग बिहार के किसी भी जीले में हो चाहिए भागलपुर हो नालंदा हो या फिर आप विश्ट संपारन हो कहीं से भी आप तयारी करके मेरी तरीके से आप भी आगे बढ़ सकते हैं जब मैं सेल्फ प्रिपेरेशन करके यहां तक पहुंचा हूं तो आप भी एचिवमेंट ले सकते हैं अपने लाइफ में बस आपको जीद करनी है अपनी लाइफ में इसने डेर सारा इंस्पारिंग श्टोरी एक से एक बढ़ के भी आपर देखेला मिल तो एकर नाम है जो स्टॉक्स पिहार जो स्टॉक्स पिहार के बढ़िया सब्सक्राइब कर ले हूं घंटा उंटा माजा केल के एदा मोटिवेस्ण लेल की काम शुरू केल के सब्सक्राइब कैसर मिलते एदा मिलते जन्डा गाड़ता हूं